अमास के इसराइल पर हमला करने के बाद इसराइल ने गाजा पर चड़ाई कर दी थी जिससे आग बबूला हुए यमन के हूती विद्रोहियों ने लाल सागर में ऐसा तांडव मचाया कि इस रूट से होने वाला वैश्विक व्यापार ठप तो पड़ा ही साथ ही हूतियों न ना को चने चबवा दिये अमेरिका ने हूति पर लगाम लगाने के लिए करीब दस देशों के साथ मिलकर ऑपरेशन प्रॉस्परिटी गारजियन शुरू किया लेकिन थोड़े वक्त में ही उसकी भी हवा निकल गई और उसके बाद अमेरिका और ब्रिटेन ने साथ मिलकर क हमला करके उसे कमजोर करने की कोशिश की लेकिन उससे हूति और भी ज्यादा आकरामक होकर लाल सागर से आगे हिंद महा सागर समेत अरब सागर तक अपनी लंबी दूरी की मिसाइलों से हमला करने लगा उसके इन हमलों से लाल सागर से गुजरने वाले व्यावसाइक को यमन के भीतर हूती के पांच अंडर ग्राउंड हथियार डीपो पर एक बहुत बड़ी एर स्ट्राइक की अमेरिका ने ये हमला अपने बी टू स्टेल्थ बॉम्बर से किया अमेरिका ने ये हमला ब्रिटेन के साथ मिलकर किया था हूती पर नकेल कसने के लिए बाइडन को अपना सबसे ताकतवर हथियार उतारना पड़ा लेकिन ऐसा लगता है कि अमेरिका की ये कोशिश भी बेकार हो गई है क्योंकि हूती ने शुकरवार यानी 18 अक्टूबर 2014 को अरब सागर से गोजर रहे मेगालो पोलिस जहाज पर ड् हूती के सैने प्रवक्ता ब्रिगेडियर जन्रल याया सारी ने इस हमले की पुष्टी करते हुए कहा कि इस जहाज को कब्जे वाले फिलिस्तीन के बंदरगाहों में प्रवेश पर लगे हूती के प्रतिबंद का उल्लंगन करने के लिए निशाना बनाया गया अफदत अल्गवात अल्मसलषत ल्यमनी तु बावनि ल्लाह तावाला अमलियत इस्थदाफ लिसफीनत मेगल अबुलस फिल बहर अरबी वजलिक बदाद मिन ताइरात ल्मसयरा वगद हक्गत अल्मलियत अहदाफ़ अधाफ बनजाह बफदल ल्लाह वण उन्फदत अल् अल्मसयर फिल गुवात अल्मसलषत ल्यमनीया लैसीजी से मिले डेटा के अनुसार माल्टा के ज्छंडे वाला कंटेनर जहाज मेगालो पोलिस अभी ओमान के सललाला बंदरगाह की तरफ बढ़ रहा है इस जहाज पर हमले के साथ ही हूती के मुख्या अब्दुल मलिक अल पुर्चाद ध्वस्त हो जाएगा या उसके लड़ाके हतोच साहित हो जाएंगे तो वे भ्रम में हैं सायदल हूती ने आगे कहा कि हमास एक अंदोलन जो अपनी स्थापना के बाद से ही द्रण और समर्पित रहा है अपने संस्थापक और कई प्रमुख निताओं की शहादत के बावजूद दगमगाया नहीं है अब्दुल मलिक अल हूती ने कहा कि हमास कभी भी प्रतिरोध का जंडान नहीं छोड़ेगा युद का मैदान नहीं छोड़ेगा या आत्म समर्पण नहीं करेगा आपको बता दे कि लाल सागर में हूती के हमलों से पूरी दुनिया की शिपिंग इंडस्री चर मरा गई है एक अनुमान के मताबिक इस रूट पर एक साल में करीब एक ट्रिलियन डॉलर का सामान होकर गुजरता है लेकिन 7 अक्टुबर 2023 को हमास के गाजा पर हमले के बाद से ही ये रूट पूरी तरह से ठप पड़ गया है हूती का दावा है कि उसने गाजा युद शुरू होने के बाद से अभी तक 100 से ज्यादा माल वाहक जहाजों पर मिसाइल और ड्रोन हमले किये है जबकि एक जहाज अभी भी हूती की कैद में है इसके अलावा हूती के हमलों में दो जहाज लाल सागर में समा चुके है